आयुर्वेद समाधान को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए वेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नौटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तो आज के वीडियो में हम आपको बता रहे हैं एलोवेरा जेल की मदद से अपने चेहरे को कैसे गोरा बनाएं आज कल के समय में हर कोई चाहता है कि उसका चेहरा गोरा हो और चमकता दमकता रहे इसके लिए वो तरह तरह के ट्रीटमेंट कराता है चेहरे को निखारने के लिए महंगी महंगी क्रीम का इस्तमाल करता है चेहरे को गोरा करने के लिए इन चीजों को लगा तो लेता है लेकिन चहरा उससे और भी ज़्यादा बद्रंग हो जाता है इस कारण उनके चहरे पर जाईयां दिखने लगती हैं और चहरे पर काले धबबे भी पड़ जाते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो मार्केट में क्रीम मिलती है उनमें ज्यादा तर केमिकल होते हैं जो हमारे चहरे को कम उम्र में ही बड़ी उम्र जैसा बना देते हैं चलिए छोड़िए इन चीज़ों को आप हमारी रेमेडी को प्रियोक कीजिए और अपने चहरे को गोरा बनाईए इसमें आपको करना क्या एक चमबच एलोविरा जेल लेना है और एक चमच एलोब्रा जेल कैसे लेंगे जरा देख लीजिए एलोब्रा जेल हमारे चेहरे को सौफ्ट बनाती है और सर्दियों में हमारे चेहरे को मॉस्टराइज करती है जिसे हमारा चेहरा दिन प्रती दिन चमकता रहता है साथ ही साथ हमारे चेहरे पर पिंपल जैसी समझ जा होती है उसे हटाने में मददगार होता है उसके साथ लेंगे एक चमच कच्चा दूद जी हाँ एक चमच कच्चा दूद लेंगे क्योंकि कच्चा दूद हमारे चेहरे को गोरा करता है और साथ ही चेहरे को मौशराइज भी करता है जिन लोगों की सकिन काफी ज्यादा ड्राई होती है उन लोगों के लिए कच्चा दूद काफी अच्छा होता है क्योंकि दूद में लेक्टिक एसिड होते हैं जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाते हैं और हमारे जो चहरे पर हलके हलके बाल होते हैं वो भी इनसे तूट जाते हैं दूद की अगर हर रात सोने से पहले मसाज करते हैं तो आपके चहरे पर जो हलके सी पाया जाता है तो हमने क्या क्या लिया एक चममच नीबू का जूस ले लिया एक चममच पक्चा दूद ले लिया और एक चममच एलो विरा जेल ले लिया अब लगाने की विधी देख लिजे अब इन तीनों लगा कर हलकी मसाज करें और बाद में चेहरे को गुन-गुने पानी से दोलें अगर आप ऐसा हर रोज करते हैं तो आपका चेहरा निखर कर एकदम चमकतार हो जाएगा बहुत छोटी सी रेमेडी है दोस्तो इसको जरूर इस्तिमाल की दिये बहुर भी लोगों ने इसको इस् हरू का निदान